जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देव।
मैं हूं राजेश।
फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो नेपाल की ओर से है और नेपाल में अभी प्रोटेस्ट चल रहा है और वीडियो का टाइटल है Nepal pro monarchy storm protest demand monarchy return and Hindu state.
हाँ, तो नेपाल के नेपाल में अभी प्रोटेस्ट इसी बात का चल रहा है कि Hindu State के रिलेटेड। तो वीडियो दोस्तों लास्ट तक जरूर देखना। मेजर गौरव आर्या का इंटरव्यू वीडियो है। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों खास करके आपके दोस्तों के साथ शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
देखिए, नेपाल में हिंदू राष्ट्र की मांग तेज हो गई है। आपको बता दें, नेपाल के लोग सड़कों पर उतर आए हैं। दो मुख्य मांगे लेकर वो सड़कों पर हैं। पहला है कि मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो वापस नेपाल में लागू की जाए, और दूसरी इनकी मांगे हैं कि नेपाल जो 2008 में बदलकर सेक्युलर राष्ट्र घोषित कर दिया गया था उन्हें हिंदू राष्ट्र घोषित कर दिया जाए, और किंग ज्ञानेंद्र को ये लोग चाह रहे हैं कि राजा बना दिया जाए। तो ये पूरा नेपाल का प्रकरण है, पड़ोसी देश है हमारा, और खासा भारत की जो है नज़रें हमेशा से नेपाल पे बनी रही है, संबंध भी अच्छे हैं, बीच बीच में कभी-कभी खटास बन जाती है। इस पूरे मुद्दे पर आज हम बातचीत करने वाले हैं मेजरली राइट पे। नमस्कार, मैं हूं प्रेम कश्यप, आप देख रहे हैं मेजरली राइट, और इस पूरी बातचीत को करने के लिए हमारे साथ हैं मेजर गौरव आर्या। स्वागत है सर आपका।
Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो सर, नेपाल से शुरुआत करेंगे।
जी
नेपाल पर ही बातचीत आज हमारा मुख्य मुद्दा है बातचीत करने का।
जी।
नेपाल में विद्रोह की भावना भड़क गई है, लोग सड़कों पर हैं, और उनकी जो मैंने शुरुआत में इंट्रो में ही बताया कि मांगे हैं कि नेपाल को हिंदू राष्ट्र बना दिया जाए, और कई मांगों को लेकर ये लोग हैं। किंग ज्ञानेंद्र को चाह रहे हैं राजा बना दिया जाए। इस प्रकरण में आपका क्या टेक है?
देखिए, ऐसा है प्रेम, टॉपिक बहुत अच्छा है जो आपने चूज़ करा है। मैं आपको बताता हूँ कि पहले भी नेपाल था हिंदू राष्ट्र, बाद में सेक्युलर घोषित कर दिया गया।
हम्म, हम्म,
अब फिर जो लोग आए हैं, लोगों ने देख लिया है इतने सालों में कि एक सेक्युलर देश में क्या होता है। चाइनीज़ इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा है, चाइनीज़ इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा है नेपाल में, जिसको हम हिंदी में या उर्दू में दखलंदाजी बोलते हैं, बहुत ज़्यादा अननेसेसरी।
हम्म,
जब प्राइम मिनिस्टर ओली थे तब लोग ये कहते थे कि चाइनीज़ एम्बेसी जो है वहाँ से नेपाल चलता है। एक्चुअली पार्लियामेंट वही थी नेपाल की, लोग कहते हैं ऐसा, मुझे नहीं पता, लोग कहते हैं कि ऐसा होता था। तो लोगों के मन में बड़ी भावना थी कि यार चीनी जो है हमारे देश में इंटरफेरेंस क्यों कर रहे हैं। एक आम नेपाल के नागरिक को कभी ये नहीं लगा कि भारत इंटरफेयर कर रहा है। क्यों? क्योंकि भारत ने कभी इंटरफेयर करा नहीं, और हमारा हक है यार, ठीक है। कैसे हक है हमारा, मैं बताता हूं। हर एक नेपाली है वो भारतवासी है, और हर एक भारतवासी नेपाली है। हमारे हजारों साल पुराने रिश्ते हैं। पहली बात तो लोगों को यह पता लग जाए कि ये जो पूरा हम लोग हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं या किंग ज्ञानेंद्र को दोबारा you know monarchical system की आपने बात करी, ये है क्या?
हम्म,
देखिए, सीता माँ कहाँ की रहने वाली थी और प्रभु श्री राम का ससुराल क्या था?
नेपाल, नेपाल।
तो नेपाल हमसे अलग थोड़ा ना। हाँ, नेपाल एक एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, भारत एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, लेकिन हर एक नेपाली का भारत के ऊपर अधिकार है और हर एक भारतवासी का नेपाल के ऊपर अधिकार है। पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ है? काठमांडू में, नेपाल में।
हम्म।
हाँ।
तो हमारी तो भावनाएं जुड़ी हैं, धार्मिक भावनाएं सबसे बड़ी बात है। देखो, geo strategy, Chinese interference, Indian influence, ये सब बाद की बातें हैं, ये सब बाद की स्टोरी है, तो अभी की स्टोरी है, सत्तर पचहत्तर साल की स्टोरी। जो कहानियां पुरानी चली आ रही हैं, जो हमारे माँ बाप ने हमें सुनाई, उनके माँ बाप ने उनको सुनाई, हम बात कर रहे हैं रामायण की, तो हमारा रिश्ता तो तब से चला आ रहा है, पहली चीज। दूसरी चीज है कि नेपाल में जो राजा है उनको विष्णु भगवान का अवतार मानते हैं, उनको कई लोग विष्णु भगवान का अवतार मानते हैं और राजा की राजा को पूजनीय माना गया है। एक तो वो है कि उन्होंने माननीय माना गया है, रिस्पेक्टेबल।
हम्म, सुप्रीम।
यहां पे अलग है नेपाल में, उनको बोला है कि ये विष्णु भगवान के अवतार हैं। और जो चाइनीज इंटरफेरेंस है, जो आम नेपाली है वो बड़ा दुखी है। इनकी ये नेपाल की आइडेंटिटी हिंदू है, नेपाल की आइडेंटिटी हर समय, नेपाल अकेला दुनिया में हिंदू राष्ट्र था एक जमाना, भारत भी नहीं था। भारत में 85, 83, 84% हिंदू हैं, भारत कभी नहीं था। नेपाल हर समय हिंदू राष्ट्र ही था।
लेकिन नेपाल रहा है,
वो बीच में खुद आके सेक्युलर बने वो, पर उन्होंने देख लिया अभी प्रचंड है, who is the prime minister, बेड़ा गर्क कर रखा है, चाइना की जेब में बैठा है वो। वो थोड़ा सा बैलेंस आउट करने की, केपी शर्मा ओली थोड़ा एक्सट्रीम था, उसके बारे में उल्टी सीधी कहानियां भी नेपाल में बड़ी थी, लेकिन थोड़ा सा प्रचंडा ने कोशिश करी है कि बैलेंस करे, लेकिन he is very clearly pro Chinese. अब लोग पसंद नहीं करते। और नेपाल जो है वो हिंदू धर्म का गढ़ है। मतलब आप ये समझ लीजिए जिस देश में पशुपतिनाथ मंदिर हो वो गढ़ तो होगा ही होगा, ठीक है।
गलत, सही बात। हम्म।
अब अयोध्या क्या हिंदू धर्म का गढ़ नहीं है?
हम्म।
नहीं है, आधार है।
बेस है, आधार है।
आप उसको, आप भारत से अयोध्या को कैसे अलग कर सकते हैं? उसी प्रकार से आप पशुपतिनाथ को नेपाल से अलग कैसे कर सकते हैं? तो लोगों की आस्था है, लोग पले बड़े हैं, उनके कई सौ जनरेशन, कई पुश्तें वहां पे जी हैं, मरी हैं, आगे बढ़ा है पूरा वो देश। तो वहां पे बहुत एक आस्था है हिंदू धर्म को लेकर। मैं तो मिल मिल रखा हूँ नेपालियों को जो वहां से आए थे, वी मेट देम, और वो कहते थे, तब कहते थे आज से चार पाँच साल पहले, तब से उनका ये मानना था कि हमने करना है ये।
अच्छा, एक बड़ा सवाल है कि 2008 में मोनार्कियल फॉर्मेशन खत्म हो गई, ये जो मोनार्कियल था 2008 में इसको एबोलिश कर दिया गया, हट गया। इसके बाद वहाँ का पॉलिटिकल सिनेरियो कुछ सही नहीं रहा सर।
लोग दस दस बार गवर्नमेंट बदली है वहाँ पे, है ना, लगातार, मतलब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आई नहीं। लोगों में बैंक में जो पैसे दिए थे लोगों ने, बैंक के पैसे ही गायब हो गए। ये परेशानियां लोगों को ने फेस की है।
देखिए ऐसा जी नहीं, आप ठीक कह रहे हैं प्रेम। देखिए ना, बात ये होती है कि जो लोग बात करते हैं ना रेवोल्यूशन की, भारत में भी लोग बात करते हैं रेवोल्यूशन की कि ये होगा, ये होगा, इनकलाब होगा, ये होगा।
हाँ, हम्म।
जब तक इनकलाब नहीं होता है तभी तक इनकलाबी चढ़ा रहता है। जिस दिन इनकलाबी से ये पूछो कि बेटा अब सरकार बनानी है तो फेल हो जाता है, क्योंकि वो हर समय इनकलाब मोड पे रहता है। भारत में भी कई पॉलिटिशियन हैं, मैं उनका नाम नहीं लूंगा क्योंकि हम लोग पॉलिटिक्स का डिस्कशन नहीं करते हैं, पर भारत में ही कई ऐसे बड़े मशहूर पॉलिटिशियन हैं जो हर समय एजिटेशन के मूड में रहते हैं, हर समय इनकलाब के मूड में रहते हैं। वो स्टेट नहीं चला पाते,
हम्म।
वो वो उस जहां पे उनको वोट मिला है उस जगह को चला ठीक से नहीं पाते, पर वो 24 घंटे प्रोटेस्ट और इनकलाब के मूड में, क्योंकि वही उनका यूएसपी है। तो ये जो गवर्नमेंट आई है, चाहे वो केपी शर्मा ओली की हो, चाहे वो प्रचंड, प्रचंड तो हार्डकोर कम्युनिस्ट था,
हम्म। हम्म।
इन्होंने हर समय एक एडवर्सरियल, जिसको कहते हैं ना कि देखिए आप, अगर मैं हिंदुस्तान में बैठ के, let me be very clear, अगर मैं भारत में बैठ के नेपाल को बुरा बोलूंगा तो कोई भारत में बिलीव नहीं करेगा। अगर मैं पाकिस्तान को चार गालियां दूंगा लोग मान लेंगे हाँ ठीक, मैं चाइना को गाली दूंगा हाँ, मैं किसी भी और देश को उल्टा सीधा बोलूंगा लोग बोलेंगे ठीक है, मैं नेपाल को उल्टा सीधा बोलूंगा लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे इंडिया में, क्योंकि नेपाल के साथ रिश्ता अलग है, बिल्कुल ठीक है, वो भाइयों वाला रिश्ता है। सिमिलरली अगर नेपाल में अगर आप भारत को गाली देंगे तो हो सकता है वहां की सरकार बाय इन करे, वहां का आम आदमी कभी बाय इन नहीं करेगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो जैसा मैंने बोला कि they worship the king in Nepal, many people, अभी पुराने लोग अभी भी बहुत मान्यता है, और हमारे टाइम पे तो बहुत पहले की बात है, महाराजा बीरेंद्र होते थे, जो महाराज होते थे वहाँ पे, शाह डायनेस्टी थी बहुत पुरानी, जिनकी राजाओं के साथ लड़ाई भी हुई थी, और they used to wield the real power as prime ministers and all. तो ये सब ये सब हुआ बाद में, उनका उनका राजपाट भी चला काफ़ी साल। तो ये जो पूरे लोग अब जो कह रहे हैं ना नेपाल में, they want to go back to the roots, क्योंकि एक कंफर्ट था अतीत में, चलो यार वहां पे कंफर्ट है। ये चाइना जो कर रहा है ना, आपने बोला कि यार एक साल में दस दस सरकारें, क्यों होता है ऐसा? जिसको चाइनीज समझ नहीं आया उसने बात नहीं मानी, उसको निकाला, अच्छा वो नालायक है, उसको निकालो, उसको निकालो, उसको निकालो। ये जो लोग परेशान हो रहे हैं, जो सड़क पे आ रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि यार तुमने हमें डेमोक्रेसी तो दी, लेकिन डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? For the people, by the people, of the people होता है ना। ये फॉर द पीपल है ना, ये ऑफ द पीपल है ना, ये बाय द पीपल है,
बाय the people है। हम्म।
राइट? आपने कुछ पॉलिटिकल जिगरी बुगरी करी और आपने बना दिया एक को कि तू प्रधानमंत्री, कल तू, परसों तू। Where is the will of the people? आज की तारीख में भारत में प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी, he is the prime minister, he is there because of the will of the people.
हम्म।
वो प्रधानमंत्री इसलिए हैं क्योंकि 40 करोड़, 140 करोड़ लोग, माफ कीजिएगा, 140 करोड़ लोग उनको अपना लीडर मानते हैं दिल से, इसलिए वो भारत के प्रधानमंत्री हैं। कहानी खत्म हो गई।
वहां पे ऐसा नहीं है नेपाल में।
नहीं।
हम्म
और अभी ऐसी पॉलिटिकल सिनारियो है कि कब कौन किसके पाले में चला जाता है पता नहीं। केपी शर्मा ओली क्या पता कि अभी जो करंट प्राइम मिनिस्टर हैं उनके साथ मिलके कोलिशन गवर्नमेंट बना लें, तो ऐसी जो है सिनारियो वहाँ पर बनती रही है इन दस सालों में, जैसा हमने डिस्कस किया। लेकिन अब देखिए बात ये आता है सर कि लोग कह रहे हैं, वहाँ के लोगों का साफ तौर पे कहना है कि हमें नाइनटीन नाइन्टी वाला कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए।
हम्म
हम आज का जो कॉन्स्टिट्यूशन है जो कि सेक्युलर स्टेट बनने के बाद उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम हुआ था वो नहीं चाहिए, जो नाइनटीन नाइन्टीज़ में हम कॉन्स्टिट्यूशन को मानते थे हम वही मानेंगे, और इसके लिए बहुतायत संख्या जो है सड़कों पर है।
हम्म नहीं देखिए, बात यह है कि राजा के पास एक ज़माने में एग्जीक्यूटिव पावर हुआ करता था नेपाल में।
हम्म हम्म
अब बोला कि राजा तो है, लेकिन राजा एक टिट्यूलर टाइप का हेड है, real executive power is wielded by the prime minister of Nepal.
हम्म
लोग सिर्फ उस प्रथा को उलटना चाहते हैं।
हम्म
राजा के पास अपना प्राइम मिनिस्टर हो, जो मराठा राजा थे, मराठा राजा जो थे, पेशवा जो थे उनके अंडर, वो पावरफुल होते थे,
हम्म हम्म
लेकिन छत्रपति शिवाजी तो छत्रपति शिवाजी थे, छत्रपति शिवाजी संभाजी तो छत्रपति संभाजी महाराज थे, वो तो थे ना, वो तो टॉप पे थे ना। तो वही चीज नेपाली क्या बोल रहे हैं, नेपाली लोगों का यही कहना है कि राजा होना चाहिए, राजा के पास अथॉरिटी होनी चाहिए और बाकी लोगों को प्राइम मिनिस्टर भी हो। एंड अभी क्या होता है, प्राइम मिनिस्टर इज एग्जीक्यूटिव में, ही इज द सुप्रीम.
हम्म।
वो मना कर रहे हैं उस चीज का, उस चीज को उलटना चाह रहे हैं नेपाली लोग।
और ये प्रचंडा के साथ ये है कि केपी शर्मा ओली उन लोगों प्रोटेस्टर के साथ आ चुके हैं, उन्होंने कहा कि हम इसका समर्थन करते हैं और अब प्रचंडा के खिलाफ हैं। कहीं ये पॉलिटिकल सिनारियो भी तो आपको नजर नहीं आ रहा है सर?
तो पॉलिटिकल तो है ही सिनेरियो, सारा सिनेरियो पॉलिटिकल है, थोड़ा बहुत नहीं पूरा। देखिए बा, देखिए बात यह है कि ये जो केपी शर्मा ओली है, ये तो थाली का बैंगन है, कभी इधर से कभी उधर।
कैसे? हम्म
ये बीच में प्रचंडा के साथ था, पहले खिलाफ था, फिर साथ हुआ, फिर खिलाफ हो गया।
हम्म।
तो ये एक ही बंदा, एक तो है ना कि बंदा पार्टियां बदलता है, ये उसी पार्टी में रह के अपनी चार बार पार्टी की आइडियोलॉजी बदल देते हैं वहां पे नेता, और ये लोग लोग देख रहे हैं, राइट।
हम्म।
देख देखिए नेपाल के ना कई चैलेंजेस हैं। नेपाल का एक चैलेंज तो ये है कि एक तरफ इंडिया बैठा है, एक तरफ चाइना बैठा है, और दोनों की खटपट है नेपाल को लेकर।
चाइना बैठा।
ये बात सही है, मैं एज एन इंडियन मानता हूँ खटपट है। दूसरी चीज़ है कि नेपाल एक लैंडलॉक्ड कंट्री है। नेपाल के पास ट्रेड रूट जो है, अब जो भी ट्रेड होगा इंडिया से होगा।
हम्म।
नेपाल इतना मैन्युफैक्चर नहीं करता है। भाई आप चाइना को क्या एक्सपोर्ट करोगे, आप बताओ।
हम्म।
आप मैन्युफैक्चर क्या करते हो जो चाइना को चाहिए? चाइना तो हर चीज़ बनाता है। तो चाइना के साथ जो उसकी ट्रेड है वो वन वे है, चाइना के साथ जो आपकी ट्रेड है वन वे है। और दूसरी चीज़ है कि चाइना उस तरीके से नौकरी और जॉब्स में वेलकम नहीं करता जिस तरीके से इंडिया करता है।
इंडियन आर्मी में गोरखा राइफल्स है। तो यार over a period of time ना, जो हमारे रिश्ते बन चुके हैं नेपाल के साथ, जो नेपाली लोगों के साथ रिश्ते बन चुके हैं, वो एक अलग लेवल के हैं। और ये ये देखिए, ये जो है ना, आपने बात करी कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए, पुराना वाला अपना चाहिए, और आपने फिर ये बोला कि मोनार्कियल सिस्टम चाहिए, ये सब ये सब एक आम आदमी की ख्वाहिशात हैं।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे जो आम सड़क पे चलता आदमी है उसकी ख्वाहिशात है, और वो चाहता है कि इसको you know ये पुराने दिन चले जाए, क्योंकि नए दिन उसको बड़े बदसूरत लगते हैं।
बदसूरत सही बात।
जी
तो अब आगे क्या देख रहे हैं कि ये प्रोटेस्टर कितने एग्रेसिव होंगे या इसका इम्पैक्ट क्या पड़ने वाला है, या इसमें इंडिया हस्तक्षेप करेगा, आपको लगता है ऐसा?
नहीं, इंडिया का हस्तक्षेप करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि देखिए बात ये होती है, कोई भी देश दूसरे में हस्तक्षेप करता है ना, वो बात पता चल जाती है।
हम्म, हम्म।
और अगर आप इंडियन से पूछें कि क्या हिंदू राष्ट्र होना चाहिए, तो वो कौन सा मना करने वाले हिंदू राष्ट्र होना चाहिए?
सही बात।
तो हस्तक्षेप करने की जरूरत ही क्या है? अच्छी बात है, अगर नेपाल चाहता है वो हिंदू राष्ट्र बने तो नेपालियों की मर्जी है भाई, उनका देश है। संप्रभुता किसकी है? लोगों की होती है ना। वो कहते हैं कि मोनार्कियल सिस्टम हमें चाहिए, हमारे राजा को आप फिर से एग्जीक्यूटिव पावर दीजिए, लोगों की मर्जी है यार। It is the will of the people. If the people willingly say that we want our king to have authority, to have power, there is nothing wrong, because this is also democracy. Because the king is there because of the will of the people. देश कि हमें राजा चाहिए, क्योंकि हमें केपी शर्मा ओली और ये प्रचंडा जैसे लोग नहीं चाहिए।
अच्छा, मैं अगर मेजर गौरव आर्या साहब से पूछूं कि आप नेपाल को पहले भी देखे, अब के करंट सिनारियो को भी देख रहे हैं, आपके नज़र में क्या सही है?
हम्म।
पहले वाली स्थिति सही थी नेपाल की या अब वाली चीज़ें सही है?
मैं एक बात बताऊं, पहले वाला बहुत स्टेबल नेपाल था यार।
हाँ।
मैं मैं तो जाता रहा हूँ, दो तीन बार गया हूँ।
हम्म, हम्म।
नेपाल बड़ा स्टेबल था पहले, बहुत स्टेबल था। जब राजा थे ना वहां पे, तो वहां पे बड़ी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थी।
हम्म।
नेपाल में ये फालतू की हरकतें नहीं होती थी जो पिछले आठ दस साल से हो रही हैं, पंद्रह साल से, ये सब ना, जब से ये इनका ये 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 के पी शर्मा ओली और प्रचंडा प्रचंडा ये सब, राजा के अंडर सब कुछ ठीक ठाक था, लोग खुश थे यार। Now people are unhappy because of this government. और यार वो कैसी डेमोक्रेसी आपकी, मैं डेमोक्रेसी को गलत नहीं कह रहा, भारत तो डेमोक्रेसी, मैं डेमोक्रेसी को, लेकिन वो कैसी डेमोक्रेसी इसमें लोग खुश नहीं है। अब लोग कहेंगे साहब कि खुद के देश में तो आपकी डेमोक्रेसी है और नेपाल के लिए मेजर साहब आप ये बोल रहे हैं कि वहां पर मोनार्की होनी चाहिए, ये भी लोग कह सकते हैं।
हम्म।
मैं कुछ नहीं कह रहा, मैं कुछ नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि whatever is to happen has to happen with the will of the people.
हम्म, हम्म।
जो जो स्वेच्छा होती है ना, स्वेच्छा से काम बढ़िया होता है। अगर नेपाली लोग चाहते हैं कि राजा बने तो बने।
अच्छा, मोनार्कियल रूल में चाइना का भी इन्वॉल्वमेंट कम था।
चाइना का ना के बराबर था।
हाँ।
देखिए, चाइना का इन्वॉल्वमेंट इसलिए नहीं हो सकता है because the ideology of a monarchical rule
hmm.
is essentially, in case of Nepal, is essentially Hindu.
आप या वो हिंदू राष्ट्र था नेपाल, प्रॉपर हिंदू राष्ट्र था, जहां पे महाराजा को विष्णु का अवतार माना जाता था और बहुत कट्टर हिंदू आज भी वहां पे है नेपाल में।
Complete Hindu, we can say that. हम्म। हम्म। माना जाता था।
हिंदू धर्म, हिंदू धर्म की आस्था, हिंदू धर्म से जुड़ी हुई आस्था और बाकी सब चीजें नेपाल नेपाल में बहुत ज्यादा, हम लोग शायद भूल गए अपनी जड़ें। नेपाल में अभी भी आप इन द प्योर फॉर्म आपको कई जगह मिल जाएंगे जो जो वहाँ पे जो हिंदुइज्म प्रैक्टिस होती है जिस तरीके से नेपाल में, those people are very particular.
हम्म।
मैंने जाके देखा, मैं तो पशुपतिनाथ भक्त हूँ बहुत पुराना, तो जाता हूँ वहाँ पर।
आप कहानी भी सुना रहे थे।
हाँ हाँ, वो नहीं, I was passing through a very bad phase, एक बड़ा बैड फेस चल रहा था मेरा लाइफ में, तो मुझे ऐसे ही लग रहा था कि यार किस्मत भी ख़राब चल रही है और समय भी ख़राब चल रहा है।
हम्म।
तो मैं पशुपतिनाथ मंदिर गया, मेरे पास एक घड़ी थी और मेरे पास एक पेन थी, बड़ी सुंदर सी पेन ना, तो मैं घड़ी और पेन दोनों के दोनों, वो दान पत्र होता है ना जो वो पेटी होती है, उसके अंदर मैं अपनी घड़ी और अपनी पेन डाल के ले आया और मैंने भोले बाबा से बोला कि समय भी बदल देना और किस्मत भी लिख देना, घड़ी भी दे रहा हूँ और पेन भी दे रहा हूँ।
हम्म। और बदलाव हुआ, चीजें बदली।
हंड्रेड परसेंट तीन महीने के अंदर, तीन महीने के अंदर, तीन महीने के अंदर बदलाव हुआ, मेरी ज़िंदगी बदली, मुझे बहुत फ़ायदा हुआ। मुझे नहीं पता कि क्या इसका कारण है। उसके कुछ समय के बाद मैं करता रहा, करता रहा, ऐसे चलता रहा मामला। मैं अंगूठियाँ पहनता था बहुत पहले, अगर आप मेरे वीडियोस देखें तो अंगूठी, वो मैंने अंगूठी फेंक दी, मुझे ज़रूरत नहीं किसी चीज़ की। मेरे डेस्क पे शिव परिवार की मूर्ति लगी, मुझसे ज़्यादा किसी की चीज़ की ज़रूरत नहीं है।
जाको राखे साइयां मार सके ना कोई।
बस बस बस, यही अपना।
तो अब अगर इंडिया के टर्म्स में बात करें तो आपको लगता है कि इंडिया के साथ जो रिलेशनशिप थी वो थोड़ी डैमेज हुई इंडिया नेपाल के बीच?
यार देखो, मैं एक छोटी सी बात बताता हूँ आपको, इसमें थोड़ी सी इंडिया की भी गलती है, हमारी गवर्नमेंट्स की इनिशियली गलती रही है।
हम्म। हाँ। हम्म।
हम जब कहते हैं ना कि नेपाल हमारा भाई है, तो हमें यह भी कहना चाहिए कि नेपाल हमारा भाई है, लेकिन नेपाल हमारा छोटा भाई नहीं है, हम दोनों भाई बराबर हैं।
हम्म।
ठीक है, नेपाल की जनसंख्या कम होगी, नेपाल का लैंड साइज कम है, नेपाल की इकोनॉमी कम है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये थोड़ा है कि आप नेपाल को सुनाएंगे कि तुम्हें ये करना चाहिए। नहीं, भाइयों में प्यार होता है और प्यार का जो, प्यार की नींव इज्जत होती है, रिस्पेक्ट होती है। और मैं तो नेपाली लोगों का बहुत दिल से सम्मान करता हूँ और बहुत बड़े प्यारे लोग हैं, बहुत प्यारे लोग हैं। कभी जाना नेपाल, आपको मजा आ जाएगा। आप आप देहरादून में चले जाइए, वहाँ पे हैं गुरखे बहुत हैं। आप दार्जिलिंग में चले जाइए, गढ़ हैं गुरखास के, बड़े प्यारे लोग हैं, स्वीटेस्ट ऑफ द पीपल. पर मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि भारत और नेपाल के लिए मेरा, मुझे फॉरेन पॉलिसी का इस मामले में इतना ज़्यादा ज्ञान नहीं है,
हम्म।
पर मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि नेपाल के साथ ये नहीं होना चाहिए कि भारत और नेपाल भाई हैं लेकिन नेपाल छोटा भाई है। नहीं, भारत और नेपाल भाई हैं और दोनों बराबर के भाई हैं।
बराबर के भाई
हाँ, जब तक आप बराबरी का रिश्ता रखेंगे, जब तक आप म्यूचुअल रिस्पेक्ट का रिश्ता रखेंगे, तब तक। और यार अगर भारत पैसे नेपाल को दे रहा है या नेपाल में इन्वेस्ट कर रहा है, मैं ये कहता हूं एज अ हिंदू, मैं ये बात कहता हूं कि अगर हम नेपाल में पैसा डाल रहे हैं, ठीक है, हम एहसान नहीं कर रहे नेपाल पे। ये कुछ इंडियंस को, कुछ ब्यूरोक्रेट्स को, not Indian but Indian bureaucrats को, लेट मी क्वालिफाई, इनको बड़ी गलतफहमी है, oh no we are helping, no you are not helping. आप किसी को हेल्प नहीं कर रहे, आप नेपाल पे कोई फेवर नहीं कर रहे, ठीक है, एज अ हिंदू मैं बोल रहा हूं, ठीक है। वो सीता माँ का घर है, वहां पे पशुपतिनाथ है, भावना, इसमें कोई हेल्प वेल्प नहीं होती यार।
भावनाएं जुड़ी हुई हैं।
अपने भाई को मैं आपको, आप मेरे भाई हैं, मैं आपको पैसा दे दूं, आप मुझे पैसा दे दूं, हेल्प हो जाती है वो। नेपाल का अधिकार है हमारे ऊपर। अगर नेपाल कहता है कि भारत को कि आपको यहां पे पांच अस्पताल बनाने हैं, अगर नेपाली गवर्नमेंट ये कहती है भारत को कि आपको नेपाल में पांच अस्पताल बनाने हैं, तो हमारे लिए इज्जत की बात है कि नेपाल ने हमसे बात बोली, and we should do it, and we should do it free of cost.
आपको ये वीडियो कैसी लगी comment सेक्शन में बताइए, रिव्यू दीजिए। हम आगे भी और बेहतरीन टॉपिक्स के साथ वीडियोस लेकर आते रहेंगे। तब तक हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन भी दबा लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
सो थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। वीडियो में पूरी तरह से हम भी शांत थे, उसका रीजन यही था क्योंकि मेजर गौरव आर्या जो डिटेल जानकारी दे रहे थे, बीच में डिस्टर्ब मेरे मेरे को नहीं डिस्टर्ब करनी चाहिए, आ, क्योंकि ये जानकारी आप सबको भी होना बहुत ही ज़रूरी थी।
हाँ। हम्म।
और सब सबसे पहले मैं भी आपको बता दूं, भारत हिंदू राष्ट्र कभी नहीं था, अभी की नहीं बात कर रहा हूँ, उस समय की मैं बात कर रहा हूँ।
हम्म।
सबसे पहला हिंदू का उद्भव वहीं से तो हुआ है, ये पक्की बात है, क्योंकि पशुपतिनाथ जी का जो मंदिर है, मुख्य मंदिर, वो वहीं पे है। तो जा तो हमारे हिंदुओं के मेन वही भगवान है पशुपतिनाथ, पशुपतिनाथ जी।
हम्म।
और भग, हमारे सीता मैया वो भी नेपाल के थे।
हाँ, नेपाल। हम्म।
और अभी ये नेपाल में मांग उठ रही है क्योंकि अब नेपाली को भी पता चल चुका है कि चाइना का इंटरफेयर जो है वो उनके लिए सही नहीं है, क्योंकि वहां पे जो नेपाल में शांति है वो शांति में भंग हो रहा है अभी, ठीक है।
हम्म।
और जो अभी के वहां के जो पीएम है वो तो ऐसा समझ लो कि चाइना की गोद में जाके बैठ चुके हैं।
हाँ।
तो उन लोगों को पता चल चुका है कि नेपाल की हालात बर्बादी की ओर चली जाएगी, क्योंकि नेपाल में जो शांति है, आप अच्छे से आप सब लोग जानते हो।
हम्म।
बहुत सारे लोग जो भारत के वो नेपाल गए होंगे क्योंकि वो भी एक हिंदू राष्ट्र है,
हम्म। हाँ, वहां पर बहुत सारे टेम्पल है। हम्म।
बहुत सारे। और नेपाल जाना एक बार दोस्तों विजिट जरूर करना, बहुत ही बढ़िया देश है।
हम्म।
मैंने तो जा, मैं तो नहीं गया हूँ, लेकिन जो वहाँ पे हमारे यूट्यूबर जो थे, जो ब्लॉगिंग करते हैं, वीडियो वीडियो ब्लॉगिंग बनाते हैं, वो लोगों ने उस वहाँ पे जाके जो वीडियो डाले हैं यूट्यूब में, वो हमने देखे, मेरे को तो बहुत ही अच्छा लगा और ज़रूर जाना चाहिए।
हम्म।
और नेपाली नागरिक अब वहाँ पे प्रोटेस्ट जोरों शोरों से चल रहा है, तो कहीं ना कहीं जो साहब अभी वहाँ पे है, जब पीएम है, उसकी कुर्सी जाने की तैयारी स्टार्ट हो चुकी है नेपाल से।
हम्म और पहले वहां पर राजाशाही थी और पहले वो हिंदू राष्ट्र ही था।
और चाइना का इंटरफेस ये तो चाइना ने कहीं ना, चाइना तो चाहता है वहां पे कब्जा करना, और हमारा नेपाल बिल्कुल, और हमारा नेपाल के साथ एक विवाद भी चल रहा है, वो रिवर वाला जो विवाद विवाद है वो पहले से चलता आ रहा है।
हाँ, उसकी तो नीति ही यही है चाइना की तो। हम्म हम्म।
तो वहां पे चाइना जो है इंटरफेयर इसीलिए कर रहा है क्योंकि वहां से चाइना को डायरेक्ट एंट्री मिल सके इंडिया में कभी भी युद्ध हुआ तो, ठीक है।
हम्म
इसी वजह से चाइना जो है नेपाल के नेपाल को लॉलीपॉप दे रहा है, ऐसा समझ लो, ठीक है। तो यही अब तो भारत सरकार ने भी जाहिरात की, वहां पे पावर प्लांट जो है नेपाल में लगाया जाएगा और वहां पे जो बिजली होगी वो भारत में आएगी, उसका जो भी पैसा जो भी मतलब चार्जेस होता है वो नेपाल को, तो नेपाल की इकोनॉमी स्ट्रांग होगी उससे भी।
हम्म। हाँ, नेपाल को देंगे। हम्म और हम्म और हम्म और ये चाइनीज ने जो इंटरफेयर किया है तो अभी आवाम को पता चल गया और आवाम जाग गई है अब।
तो हिंदू खतरे में है, तो हिंदू खतरे में है, ये पक्का है।
हम्म।
मैं नेपाल की बात कर रहा हूँ। फिर नेपाल में हिंदूइज्म खत्म हो जाएगा क्योंकि वहां पे तो मस्जिदें भी गिरा रहे हैं, तो मंदिर क्यों टिकने देंगे, फिर ये लोग कब्जा कर लेंगे।
हाँ।
तो तो नेपाल
हम्म और अच्छा है कि आवाम जाग गई, मतलब ये पाकिस्तान की तरह तो नहीं है कि कुछ भी हो मतलब।
भाई नेपाली बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, ऐसा थोड़ी है, नेपाली बहुत पढ़े लिखे लोग हैं।
हम्म।
और नेपाली ऐसा ही समझ लो कि नेपाल एक भारत है और भारत है वही नेपाल है, हमारा रिलेशन ऐसा है नेपाल के साथ।
हम्म।
लेकिन लास्ट में बोलो एक दशक की बात करें, जब से वहां पे, पे ये सब कुछ सेक्युलर स्टेट बना, तब से ये विवाद बहुत आ रहा है।
मतलब सेक्युलर। हाँ। हम्म।
अब वो लोग वही चाहते हैं हिंदू राष्ट्र,
जो पहले, हाँ पहले था राजाशाही और हिंदू राष्ट्र।
हाँ वही लोग वही पुराना जो चीजें वही चाहते थी, उस समय शांति थी
हम्म। हाँ हाँ, जो शांति है वो तो आवाम चाहती है कि हम उसके देश में शांति रहे।
बिल्कुल। तो और शांति सब लोग चाहते हैं, कहीं पे भी हो, ऐसा नहीं सिर्फ नेपाल, कोई भी कंट्री हो, वो लोग शांति और पीसफुली बात करना चाहते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
बाकी उसको पता है कि नेपाल में चाइना घुसेगा तो क्या हालत होगी, क्योंकि चाइना की नीति अब सब लोगों को पता चल चुकी है, बहुत सारे कंट्री को पता चल चुकी है।
हाँ, तो चाइना तो बहुत। हम्म। हाँ।
तो दोस्तों वीडियो तो मेरे को तो जबरदस्त लगा, बहुत नॉलेज मिली है डीपली।
हम्म। बहुत डिटेल में मतलब हमें मेजर गौरव आर्य सर, सर ने समझाया।
हाँ, तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। फिलहाल हम आपसे विदाई लेते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।